Hello friends, study with Krishna channel में एक बार आपका फिर स्वागत है। पिछले वीडियो में हमने संविधान में अनुच्छेद पाँच से लेकर के अनुच्छेद 11 तक नागरिकता संबंधी क्या प्रावधान है उन पर डिस्कस किया था और दो चीज़ें हमने आपको बताई थी कि जो संविधान में अनुच्छेदों के अंतर्गत नागरिकता के प्रावधान दिए गए हैं वो सिर्फ उन लोगों की पहचान करते हैं जो संविधान के शुरू होते समय यानी 26 जनवरी 1950 को भारत के नागरिक बन जाएंगे। तो वो सभी लोग तो भारत के नागरिक बन गए। उसके बाद अनुच्छेद 11 में कहा गया था कि आने वाले समय के लिए नागरिकता संबंधी प्रावधान संसद बनाएगी और संसद ने इसी शक्ति का प्रयोग करते हुए नागरिकता अधिनियम 1955 बनाया, सिटीजनशिप एक्ट 1955 बनाया। आज की क्लास में हम उसी एक्ट को पढ़ेंगे क्योंकि ये बहुत महत्वपूर्ण है और वर्तमान समय में कौन-कौन भारत का नागरिक बन सकता है उसका पूरा खाका जो है इसी एक्ट में दिया गया है और समय-समय पर इसी एक्ट को संशोधित किया जाता रहा है और वर्तमान समय तक नौ बार इसमें संशोधन किया जा चुका है। लेटेस्ट संशोधन जो है 2019 में किया गया, सी ए ए 2019। तो हम 1955 से कहानी शुरू करेंगे और सभी संशोधनों के साथ में लास्ट तक पूरा विधिवत इसको हम समझेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं नागरिकता अधिनियम 1955 के विषय में। तो सबसे पहले आप दो बातें इसमें जानें कि ये एक्ट कैसे आया और किस शक्ति के अधीन आया। तो सबसे पहले हम संविधान का एक अनुच्छेद का यहाँ पर वर्णन करेंगे। संविधान के अनुच्छेद 11 का रेफरेंस दिया जाएगा आपको कि 11 में क्या कहा गया है। अनुच्छेद 11 में जो है नागरिकता संबंधी विधि बनाने की शक्ति संसद को है। इसमें जो है यही कहा गया कि नागरिकता संबंधी विधि बनाने की शक्ति किसके पास है? संसद बनाएगी। और संसद ने अपनी इसी शक्ति का प्रयोग करते हुए 1955 में संसद ने जो है 1955 में एक विधि बनाई और वो आगे जो है नागरिकता अधिनियम बन गया। भारतीय नागरिकता से संबंधित जो है ये अधिनियम है नागरिकता अधिनियम 1955 ये बनाया। तो इस अधिनियम में उन्होंने क्या कहा? इस अधिनियम में कहा कि 26 जनवरी 1955 के बाद भारत में कौन नागरिक बन सकता है, यानी नागरिकता के अर्जन के क्या तरीके होंगे और किन की नागरिकता छीनी जा सकती है उसके तरीके क्या होंगे। तो इसमें दो चीज़ें बताई गई हैं। इस नागरिकता अधिनियम में दो चीज़ें बताई गई हैं। एक तो बताया गया कि नागरिकता प्राप्त कैसे होगी, यानी अर्जन, कैसे? एक तो ये चीज़ बताई गई और दूसरी चीज़ बताया गया कि नागरिकता का हनन कैसे हो जाएगा, यानी नागरिकता की समाप्ति कैसे होगी, उसकी विधियां क्या होंगी। नागरिकता की समाप्ति, ये दो चीज़ें इसमें बताई गई हैं। दोनों चीज़ों पर डिस्कस करेंगे। तो नागरिकता प्राप्त करने की पांच विधियां इसमें इन्होंने बताई। इसमें पांच विधियां बताई गई। नागरिकता प्राप्त करने के पांच तरीके हो सकते हैं। पांच तरीके कौन से बताए गए इस अधिनियम में? इन्होंने कहा कि एक तो हम इसमें जन्म से नागरिकता देंगे, दूसरा तरीका होगा वंश क्रम से, वंश क्रम से, या आप इसको कह सकते हो कि रक्त संबंध से, रक्त संबंध द्वारा। तीसरा तरीका इन्होंने बताया जो इस अधिनियम के अनुसार होगा वो है पंजीकरण द्वारा, यानी रजिस्ट्रेशन द्वारा, पंजीकरण द्वारा। ये ये तरीका हो सकता है। और चौथा तरीका इन्होंने कहा कि देशीयकरण, देशीयकरण, अभी हम एक एक को पूरा डिटेल में डिस्कस करेंगे क्या है। और पांचवा तरीका इन्होंने बताया कि क्षेत्र अर्जन द्वारा, क्षेत्र अर्जन। नागरिकता प्राप्त करने के पांच तरीके होंगे और ये कब से होंगे? ये 26 जनवरी 1950 के बाद, यानी कि इसके पहले जो नागरिक बनने थे वो तो संविधान में जो प्रावधान किए गए थे उसके अनुसार बन गए थे। अब जो आगे बनेंगे उनके लिए ये पांच तरीके होंगे। और नागरिकता की समाप्ति कैसे होगी उसके तीन तरीके बताए गए। नागरिकता की समाप्ति के तीन तरीके होंगे। पहला तरीका होगा त्यजन, यानी त्याग देना, रिनंसिएशन। कोई व्यक्ति स्वयं अपनी नागरिकता त्याग दे, त्यजन। दूसरा तरीका होगा समाप्ति। कैसे हो जाएगी समाप्ति या निरसन, इसको कहते हैं हिंदी में निरसन या समाप्ति। और तीसरा तरीका होगा वंचन। सरकार किस प्रकार से नागरिकता से किसी व्यक्ति को वंचित कर सकता है, ये तीन तरीके बताए गए नागरिकता की समाप्ति के लिए, नागरिकता कैसे लोप हो जाएगी। तो नागरिकता अधिनियम 1955 लागू हो गया और इसी के आधार पर आज तक नागरिकताएं दी जा रही हैं। लेकिन इसके मूल प्रावधानों में नौ बार संशोधन किया गया है समय-समय पर। तो यहाँ पर यह भी दर्ज करेंगे कि इस अधिनियम में ये बेसिक बातें हैं, ये आपको जाननी जरूरी है।
इस अधिनियम में अब तक, अब का मतलब है जिस तिरा, जिस दिनांक को मैं ये वीडियो आपके लिए तैयार कर रहा हूँ 2020 तक आप मान के चलिए, अब तक नौ बार संशोधन हो चुका है, संशोधन हुआ है। और हर बार जब संशोधन हुआ तो एक नागरिकता संशोधन अधिनियम पारित किया गया, यानी हर बार एक नया एक्ट लाया गया और उस एक्ट में कुछ संशोधन करके इसको बदला गया है। लेकिन मूल रूप से अभी नागरिकता अधिनियम 1955 ही लागू है, उसी को बार-बार संशोधित किया गया है। हो सकता है भविष्य में संसद कभी कुछ ऐसा प्रावधान करे कि बिल्कुल फ्रेश एक नया एक्ट बना दे और फिर पूरी तरीके से इसको समाप्त भी कर दे, ऐसा भी उसके पास शक्ति है। एक चीज़ और याद रखिएगा, जब जब इसमें संशोधन किए जाते हैं, किसी भी विधि में जब संशोधन किया जाता है तो संशोधन के दिनांक से ही वो संशोधन लागू होता है। उसके पहले अगर उससे कोई कार्य हो चुका है वो परिवर्तित नहीं किया जाता है, ये तरीका होता है। जैसे कि जब ये 1955 में बना था एक्ट, तो इसमें अगर कहा गया था कि जन्म से जो बात की गई थी उसमें कहा गया था कि जो भी बच्चा भारत की धरती पर यानी भारत के राज्य क्षेत्र में जन्म लेगा वो भारत का नागरिक बन जाएगा। लेकिन आगे चल कर के इसमें बहुत से प्रॉब्लम्स आने लगे कि कभी-कभी ऐसा होता है कि कोई व्यक्ति यहाँ पर अगर आया, टूरिस्ट है या किसी अन्य तरीके से भारत में आया और उसकी संतान यहाँ पर पैदा हो गई तो उसको भारत की नागरिकता का हक हो जाता था, क्योंकि इस एक्ट में लिखा था कि जिसका जन्म भारत में होगा तो उसको नागरिकता मिल जाएगी। तो फिर इसमें आगे चल के संशोधन किए गए, इसमें बहुत सी चीज़ें घटाई बढ़ाई गई, लेकिन जो भी परिवर्तन किया गया वो उस तारीख से ही लागू हुआ। पीछे जिनको नागरिकता मिल गई उनके में संशोधन नहीं होगा। ये चीज़ हमेशा आप याद रखेंगे। तो इसमें नौ बार संशोधन हुआ है। नौ आपको वर्ष एक नोट्स में डाल लीजिए, रटने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन नोट्स में रहेंगे तो आपको ऑटोमेटिक याद हो जाएंगे। 1955 में तो ये बना ही, उसके बाद इसमें उन्नीस सौ सत्तावन में संशोधन हुआ, उसके बाद 60 में हुआ, फिर जो है पचासी में हुआ, छियासी में हुआ, बानबे में हुआ, फिर 2003 में हुआ, फिर 5 में, फिर 15 में, और लास्ट जो हुआ वो 2019 में हुआ। 19 कितना हो गया देखिए, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, नौ बार सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट लाए गए हैं।
तो इन सब के संशोधन के साथ में हम पढ़ेंगे। अभी हम जब इस नागरिकता अधिनियम 1955 को पढ़ेंगे तो इसमें जब जब जहाँ पर जो चीज़ें घटाई बढ़ाई गई हैं उनको हम साथ में समझते हुए चलेंगे। लेकिन ये लास्ट के बहुत महत्वपूर्ण है 2015 वाला और 2019 वाला, क्योंकि इसमें कुछ ऐसे प्रावधान किए गए हैं जो बड़े हैं और जो आपके एग्जाम के दृष्टिकोण से वर्तमान समय में बहुत महत्वपूर्ण है, तो उनको हम अलग से एक क्लास में डिस्कस करेंगे 2015 और 2019 के करंट वाले में। लेकिन बाकी जो संशोधन है वो इसी में हम बताते हुए चलेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं कि नागरिकता अधिनियम 1955 क्या कहता है, इस पे बात करते हैं। नोट्स आप ज़रूर बनाते रहें, हमेशा याद रखिए कि कंपटीशन की तैयारी जिस एग्ज़ाम के लिए आप कर रहे हैं उसमें लिखना एक तैयारी का बहुत महत्वपूर्ण अंश है। पुस्तकें आपको उतना लाभ नहीं पहुंचा सकती हैं जितना कि अगर आप अपने हाथ से कुछ भी लिखते हैं, वो परमानेंट हो जाता है आपके माइंड में, उसको बार-बार आप पढ़ते हैं, लिखते हैं, वो ज़्यादा सटीक रहता है। तो इसलिए लिखने की एक आदत ज़रूर डालें। तो नागरिकता अधिनियम 1955, इसमें सबसे पहले वाले खंड पर हम बात करेंगे नागरिकता अर्जन के तरीके। नागरिकता अर्जन जो पहला भाग है, कितने तरीके हैं? पांच तरीके होंगे इसमें। अभी हम आपको पांचों तरीकों के नाम आपको लिस्टिंग करवा दिया है। अब हम एक एक तरीके पर बात करेंगे। तो सबसे पहला तरीका जिसको कहा गया कि जन्म से, जन्म से बाई बर्थ। देखिए, जब 1955 में ये एक्ट लाया गया उस समय कहा गया कि जो भी व्यक्ति या जो मतलब शिशु बच्चा, जो भी बच्चा भारत के क्षेत्र में जन्म लेगा वो भारत का नागरिक होगा। 26 जनवरी 1950 के बाद की बात की जा रही है। तो इसमें हम वर्ष डाल करके लिखेंगे ताकि आपको समझने में आसानी रहे कि जब 1955 में ये लागू किया गया था तब क्या बात कही गई थी, और फिर हम संशोधन जब जब किया गया है वो भी लिखेंगे। तो 1955 में कहा गया था कि 26 जनवरी 1950 के बाद, ये डेट आप हमेशा याद रखिएगा, 26 जनवरी 1950 के बाद भारत के राज्य क्षेत्र में, भारत के राज्य क्षेत्र, देखिए यहाँ पर भारत के राज्य क्षेत्र की बात की जा रही है, यानी कि जो बट करके जो भारत बना है उसकी बात की जा रही है। यहाँ पर अविभाजित भारत की बात नहीं कर रहे हैं कि 26 जनवरी 1950 के बाद में अगर कोई व्यक्ति लाहौर या कराची में पैदा हुआ है वो नहीं नागरिक बन जाएगा। अब यहाँ पे स्पष्ट भारत के राज्य क्षेत्र की बात की जा रही है। 26 जनवरी 1950 के बाद में भारत के राज्य क्षेत्र में जन्म लेने वाला व्यक्ति, जन्म लेने वाला व्यक्ति वाला व्यक्ति, बहुत आसानी से समझेंगे, बहुत सरल है। और अगर आप जरा सा भी इसमें आप स्किप कर गए और चीज़ों को ध्यान से नहीं सुना तो बहुत जटिल हो जाएगी नागरिकता को समझना आपके लिए, फिर आप चक्कर खा जाएंगे। तो 1955 में सिर्फ इतना कहा गया था कि 26 जनवरी 1950 के बाद भारत के राज्य क्षेत्र में जन्म लेने वाला व्यक्ति, यानी कि जन्म के आधार पर। तो अब इसमें क्या प्रॉब्लम्स हो सकती हैं, शुरुआत में तो इसका एहसास नहीं हुआ, लेकिन बाद में ये देखा गया कि इसका मिसयूज भी किया जा सकता है, या फिर इसमें कुछ ऐसे व्यक्तियों को नागरिकता देनी पड़ सकती है जिनको नहीं देना चाहिए। यदि कोई विदेशी व्यक्ति बाहर से आता है और मान लेते हैं कि उसकी वाइफ को संतान होने का समय है और वो यहाँ पे दो महीने के लिए आता है और उसी दौरान भारत के अथराइज्ड हॉस्पिटल में उसके संतान का जन्म होता है, उसके पास बर्थ सर्टिफिकेट मिलता है उसे, तो उसके आधार पर वो नागरिकता की मांग कर सकता है, क्योंकि बाय बर्थ में कहा जा रहा है कि भारत के राज्य क्षेत्र में जिसने भी जन्म लिया वो कहीं का भी रहने वाला हो। आप कह सकते हैं कि वो कहीं, इसमें कुछ भी नहीं कहा गया था कि उसके माता-पिता कहाँ के रहने वाले हों। तो 1955 में ये हुआ, फिर इसके आगे कुछ परिणाम सकारात्मक नहीं दिख रहे थे, तो फिर 1900, अभी हमने बताया कि कई बार इसमें संशोधन किया गया, तो फिर इसमें 1 जुलाई उन्नीस सौ सत्तासी से एक संशोधन लागू किया गया, उसके आधार पर इसमें कुछ चीज़ें बदल दी गईं। तो उसको अब यहीं पर हम पढ़ लेंगे कि 1 जुलाई उन्नीस सौ सत्तासी से इसमें एक नया प्रावधान लागू कर दिया गया और इसमें कहा गया कि उसके, अब वो बात तो रहेगी ही, ये बात तो रहेगी ही, शर्त बढ़ाई गई इसमें एक कि उसके माता या पिता या दोनों भारत के नागरिक हों, भारत के नागरिक हों। देखिए इसमें कहा गया कि सिर्फ इतने से आपको नागरिकता नहीं मिलेगी। अब इस व्यक्ति के जो भारत में जन्म तो ले ही, साथ ही साथ उसके माता या पिता या फिर दोनों में से कोई भी जो है भारत का नागरिक होना चाहिए, तभी उसको नागरिकता मिलेगी। सही हो गई बात, लेकिन इसके भी आगे दुष्परिणाम आना शुरू हो गए, यानी इसमें भी एक कमी थी, और वो कमी ये थी कि यदि इनमें से कोई भी एक व्यक्ति भारत का हो, जैसे मान लेते हैं कि बांग्लादेश या पाकिस्तान से कोई व्यक्ति आया यहाँ पर और यहाँ पर उसने शादी कर ली, स्त्री हो या पुरुष हो, यहाँ पर आकर के उसने शादी कर ली और उसके बाद में उनकी कोई संतान हुई, तो इसमें अब शर्त पूरी हो जा रही है कि जन्म भी लिया भारत में और उसके माता या पिता में से एक जो है वो भारत का भी है, स्त्री हो या पुरुष कोई एक तो है ही, तो उसको नागरिकता देनी है। तो इस तरह से भी कुछ ऐसे इलीगल तरीके से लोग काम करने लगे नागरिकता प्राप्त करने के लिए, क्योंकि जब किसी शिशु को आप नागरिकता देंगे तो उसके संरक्षण के लिए उसके माता पिता को भी वहाँ रहने की अनुमति आपको नैतिक रूप से देनी पड़ जाती है। तो फिर इसमें फिर से एक संशोधन किया गया 2003 के संशोधन में और उसको लागू किया गया 2004 से। तो वो डेट कौन सी है उसको भी आप देखें, 3 दिसंबर 2004। 3 दिसंबर 2004 से एक नया प्रावधान इसमें लागू किया गया और अब कहा गया कि दोनों माता और पिता दोनों ही भारत के होने चाहिए, क्योंकि इसमें दिक्कत आ रही थी कि कोई व्यक्ति एक बाहर का आकर के अवैध रूप से और नागरिकता प्राप्त करने की कोशिश करने लगे थे लोग। तो इसमें जोड़ा गया कि 3 दिसंबर 2004 से कहा गया कि माता और पिता दोनों हों और पिता दोनों भारतीय नागरिक हों, भारतीय नागरिक हों तो उसको जो है नागरिकता मिलेगी। जैसे वर्तमान समय में मेरे बच्चे या आपके बच्चे किस प्रकार से नागरिकता पाएंगे, हम लोग तो मान लेते हैं जो हमारे लोगों के पिता थे वो 26 जनवरी 1950 के समय पर जो प्रावधान थे उससे नागरिकता पा गए, उनके बच्चे हम थे। तो हम लोग कैसे नागरिकता पाए हैं या हमारे बच्चे किस प्रकार से भारत के नागरिक हो जाएंगे, तो इसी से होंगे, बाय बर्थ से। क्या इसमें कहा गया कि 26 जनवरी 1950 के बाद जो भी भारत में जन्म लेगा यानी हमारी संतान भारत की नागरिक हो जाएगी। और नीचे वाली शर्त क्या है कि उसके माता पिता या दोनों भारत के नागरिक हों, तो मैं भारत का नागरिक हूं तो मेरा बच्चा भारत का नागरिक बन जाएगा। अगर मेरी वाइफ भारत की नागरिक नहीं है तो तीसरी शर्त भी आ गई है कि माता और पिता दोनों भारतीय हों, यानी कि अब पति और पत्नी दोनों का भारतीय होना ज़रूरी है, तभी उसका बच्चा जो है भारत का नागरिक बनेगा। लेकिन इसमें दिक्कत हो सकती थी, तो इसमें एक प्रावधान ये जोड़ा गया, क्योंकि कुछ लोग विदेशों में शादी करते हैं, तो इसमें ये जोड़ दिया गया कि अगर लीगल रूप से शादी है, यानी कि अगर एक भारतीय है तो दूसरा अवैध प्रवासी नहीं होना चाहिए, यानी वो भारत में लीगल तरीके से आया हुआ व्यक्ति होना चाहिए। तो इसमें कहा गया माता और पिता दोनों भारतीय हों, अथवा अगर दोनों भारतीय नहीं हैं, अथवा यदि एक भारतीय है, एक भारतीय है तो दूसरा दूसरा अवैध प्रवासी न हो, अवैध प्रवासी नहीं हो, यानी कि वो भारत में विधिक दस्तावेज के साथ में आया हो, बाकायदा उसके पास पासपोर्ट, वीज़ा, लीगल डॉक्यूमेंट्स जो होते हैं वो होने चाहिए, तभी उसको अवैध प्रवासी नहीं माना जाएगा। अवैध प्रवासी कौन होता है? अवैध प्रवासी वो व्यक्ति होता है जो भारत में रह रहा है या भारत के राज्य क्षेत्र में यात्रा कर रहा है, लेकिन उसके पास कोई भी विधिक दस्तावेज नहीं है, लीगल डॉक्यूमेंट्स नहीं है, पासपोर्ट नहीं है, वीज़ा नहीं है, तो वो अवैध प्रवासी है। या फिर उसके दस्तावेजों की तिथि सीमा जो है वो ख़त्म हो गई है। मान लेते हैं उसके पास दो साल का वीज़ा था और वो समाप्त हो चुका है और उसके बाद भी वो भारत में रह रहा है या यात्रा कर रहा है, तो फिर वो अवैध प्रवासी माना जाएगा। तो अगर उनमें से कोई भी एक अवैध प्रवासी है तो फिर उसका बच्चा भारत में जन्म लेगा तो उसको नागरिकता नहीं दी जाएगी। तो ये तीनों चीज़ें आपको याद रखनी है। तो वर्तमान में क्या हो जाएगा? वर्तमान में इन तीनों शर्तों को मिला करके बन जाएगा कि 26 जनवरी 1950 के बाद में भारत में कोई भी बच्चा अगर जन्म लेता है जिसके माता या पिता या दोनों भारतीय नागरिक हों और यदि इनमें से कोई एक भारतीय नहीं भी है तो फिर वो अवैध प्रवासी ना हो। अब सारी चीज़ें तो लागू है ना, तो सभी चीज़ें एक में मिला के आप बताओगे वर्तमान में सिचुएशन क्या है। और जो चीज़ जहाँ से लागू की गई है वो पीछे वाले केसेस पे इफेक्ट नहीं करेगी। यानी अगर 2004 के बाद में ये चीज़ आई है तो जिनको सत्तासी से लेकर 2004 के बीच में सिर्फ दो प्रावधान पे नागरिकता मिल गई है उन पे इफेक्ट नहीं पड़ेगा। यहाँ से इफेक्ट पड़ेगा जो आगे आएंगे अब, ठीक है। तो ये आगे हर बार मुझे बताना ना पड़े कि जो तारीख जहाँ से लागू की गई है वहीं से वो शर्त मानी जाएगी। तो ये हो गया बाय बर्थ, ये तरीका ये हो गया। तो हम सभी के बच्चे इसी तरीके से नागरिकता प्राप्त करते हैं और प्राप्त करते रहेंगे। दूसरा तरीका क्या है? दूसरा तरीका ये है कि कोई ज़रूरी नहीं है कि भारत के राज्य क्षेत्र में ही बच्चे जन्म लें। हो सकता है कि कल को मैं अच्छा खासा पैसे वाला बन जाऊं, यदि तो मैं विदेश भी जा सकता हूं और विदेश में जा कर के मैं अगर रहता हूं और अगर वहां जा कर के मेरी कोई संतान होती है, वो तो विदेश की धरती पर जन्म लेगी, तो बाई बर्थ वाले में तो वो आएगा नहीं क्योंकि उसका जन्म भारत की धरती पे नहीं हुआ। तो क्या वह भारत का नागरिक होगा या नहीं होगा? तो बिल्कुल होगा। अगला जो तरीका है वो है रक्त संबंध, यानी जो बच्चे विदेश की धरतियों पर जन्म लेते हैं जा कर के और यदि उनके माता-पिता भारतीय हैं तो वो बच्चे भी भारतीय नागरिकता प्राप्त करेंगे। तो उसके लिए दूसरा तरीका कौन सा है इस एक्ट में? वो दूसरा तरीका लिखा गया वंश के आधार पर। वंश या रक्त संबंध आप कह सकते हो, रक्त संबंध के आधार पर, वंश या रक्त संबंध के आधार पर, इसको आप कह सकते हो बाय डिसेंट।
बाय डिसेंट। अब इस वाले बिंदु में भी तीन बार चीज़ें जोड़ी घटाई गई हैं तो उनको समझते हुए चलेंगे। सबसे पहले हम देखें कि जब 1955 में एक्ट बना था तब क्या कहा गया था। 1955 में जब एक्ट बना था तब इसमें कहा गया था कि यदि कोई व्यक्ति विदेश में जन्म लेता है और उसका पिता भारतीय है तो वह भारत का नागरिक माना जाएगा। यानी कि इसमें कहा गया कि यदि कोई व्यक्ति, व्यक्ति मतलब शिशु बच्चा, यदि कोई व्यक्ति विदेश में जन्म लेता है, अभी पहले वाले में देखिए भारत के राज्य क्षेत्र की बात की जा रही थी, यहाँ पे विदेश में जन्म लेने की बात की जा रही है। यदि कोई व्यक्ति विदेश में जन्म लेता है और अब सिर्फ जन्म लेने की बात नहीं है, और उसका पिता, उसका पिता अंडरलाइन करिएगा, पिता को दो बार अंडरलाइन करिए, सिर्फ पिता लिखा हुआ है, माता नहीं, उसका पिता भारतीय नागरिक है, भारतीय नागरिक है तो वह भारतीय नागरिक बनेगा, भारतीय नागरिक बनेगा, यानी कि उसको भारतीय नागरिकता मिलेगी। अब देखिए 1955 में पिता शब्द का प्रयोग किया गया है। हमारे यहाँ पितृसत्तात्मक सत्ता रही है काफ़ी पहले से, हालांकि अब ये भ्रांतियाँ टूट रही हैं। तो पहले शुरुआत में क्या होता है, जैसे कि आप भी अपने गांव घर में अगर देखिए तो आपको आपके दादा परदादा के वंश के हिसाब से आपको पहचान मिलती है। आपके जो मम्मी का पक्ष है, मातृ पक्ष है, यानी आपका ननिहाल, वहाँ के वंश से आपको पहचान नहीं प्राप्त होती है। आपको ये कहा जाता है कि फला व्यक्ति के लड़के हैं, इनके दादा, ये वंश है इनका, लेकिन नाना नानी के वहाँ से जोड़ के कोई नहीं बताता है। तो इस प्रकार से मातृपक्ष कमज़ोर रहा था शुरुआत में। तो जब ये संविधान में 1955 में ये बात आई तो इसमें कहा गया कि यदि कोई व्यक्ति विदेश में जन्म लेता है और उसका पिता भारतीय नागरिक है तो वह भारतीय नागरिक बनेगा, यानी वो बच्चा। और यहाँ भी डेट वही है, विदेश में यहाँ भी 26 जनवरी 1950 के बाद, ये बार बार मैं नहीं लिखूंगा, लेकिन आप याद रखिएगा सब प्रावधान 26 जनवरी 1950 के बाद के लिए हैं, पहले के लिए नहीं। हालांकि अधिनियम 1955 में बना, लेकिन बात ये 26 जनवरी 1950 के दिन से आगे कर रहे हैं, यानी इक्यावन बावन तिरपन चौवन में भी जो हुए केस वो सब इसी के द्वारा निपटाए जाएंगे, और इसके पहले वाले हम आपको पढ़ा ही चुके हैं। तो इसमें क्या प्रॉब्लम थी? इसमें प्रॉब्लम ये थी कि ये पिता, अब एक एग्जाम्पल समझिए, यदि एक पुरुष है भारतीय और वो विदेश जाता है काम के सिलसिले में या पढ़ने के सिलसिले में और वहाँ एक विदेशी महिला से शादी कर लेता है और उसके वहीं एक संतान होती है, तो इसी के आधार पर उसको भारतीय नागरिकता मिल जाएगी नए बच्चे को, क्योंकि उसका पिता भारतीय है, माता अमेरिकन है या कोई और देश मान लो, और बच्चा विदेश में जन्म लिया तो इसके आधार पे उस बच्चे को भारतीय नागरिकता प्रदान हो जाएगी। लेकिन अब केस को ज़रा उल्टा कर दीजिए, यदि भारत से कोई महिला, कोई लड़की जाती है विदेश में पढ़ने लिखने, व्यापार, व्यवसाय, नौकरी, और उसको वहाँ किसी विदेशी पुरुष से शादी वो कर लेती है, फिर उसको वहाँ विदेश में ही संतान होती है, अब क्या यह एक्ट उस बच्चे को दे पाएगा नागरिकता? क्योंकि यहाँ पर पिता तो उसका अमेरिकन है, पिता भारतीय है नहीं, और बच्चा विदेश में जन्म लिया, अगर यहाँ जन्म लेता तब तो बात बन जाती पहले वाले उससे बाई बर्थ कि भारत में जन्म लिया, माता पिता में से एक है तो बन जाती बात, लेकिन बच्चे ने विदेश में जन्म लिया है और उसका पिता भारतीय है नहीं, तो फिर वो बच्चे का क्या होगा, नागरिकता कैसे वो प्राप्त करेगा भारत की? तो फिर यहाँ पर बानबे में एक संशोधन किया गया, आवाज़ें इसके खिलाफ उठी कि ये लैंगिक समानता नहीं है और भारत में प्रस्तावना से ही समानता की बात की जा रही है, तो यहाँ पर स्त्री और पुरुषों के साथ भेदभाव किया जा रहा है, तो इसमें बढ़ाई गई वो चीज़। तो 10 दिसंबर उन्नीस सौ बानवे से संशोधन एक लागू किया गया, बानवे में किया गया, 10 दिसंबर से लागू किया गया, और इसमें कहा गया कि यहाँ पे सिर्फ पिता वाली बात को हटा के क्या कर दिया गया कि माता या पिता या दोनों में से कोई में से कोई भारतीय हो, भारतीय हो, यानी कि ऊपर वाली तो बात रहेगी ही, बच्चा विदेश में जन्म लिया। अब इसमें देखिए माता या पिता कोई भी हो, माता हो या पिता, कॉमन सी बात है, दोनों है तो शर्त पूरी ही है, कोई भी एक हो तो यहाँ पे अब चाहे लड़की यहाँ से बाहर जाती है और चाहे यहाँ से लड़का बाहर जाता है, अगर विदेश में शादी करता है किसी विदेशी से तो भी बात बन जाएगी। तो ये आ गया यहाँ पर। लेकिन अब इसमें भी आगे कुछ होच-पोच होने लगा। इसमें हुआ ये कि इसका भी कुछ दुरुपयोग लोगों ने किया, कुछ लोग इंटेंशनली दुरुपयोग करते हैं चीज़ों का कि फॉरेन से आए या यहाँ से कोई फॉरेन गया और इस दोनों चीज़ों का फ़ायदा वो उठाने लगे और मनचाहे तरीके से जब मन होता तब नागरिकता के लिए अप्लाई करने लगे कि हम, हमारा बच्चा है और देखिए ऐसे ऐसे। तो बाद में पता चला वो बच्चा तो काफ़ी पुरानी बात हो गई, पता चला बच्चा पंद्रह साल का हो गया है, अब वो नागरिकता की मांग कर रहे हैं। तो इसमें कहा गया कि पंद्रह साल पुरानी बात है, और अब एक शर्त बना दी जाए कि अगर इस तरह से कोई बच्चा जन्म लेता है तो एक साल के अंदर विद इन वन ईयर आपको रजिस्ट्रेशन करवा देना पड़ेगा बच्चे का कि हमारा इस प्रकार का केस है और बच्चा हमारा रजिस्टर करिए आप, तभी मिलेगा। और एक साल से ज़्यादा हो जाएगा तो फिर आपको विशेष अनुमति लेनी पड़ेगी केंद्र सरकार से और फिर अनुमति के साथ में आपको उस बच्चे का रजिस्ट्रेशन कराना पड़ेगा। तो ये शर्त आपकी आ गई 2004 से। तो अगला 2004 वाला कब लागू हुआ था? वो हुआ था 3 दिसंबर 2004 से। अब इसमें जो किया गया, इसमें कहा गया कि इस डेट से, इसके पहले नहीं, इस डेट से कहा गया कि इस प्रकार के बच्चे का जो उपरोक्त प्रकार है, इस प्रकार के बच्चे का एक वर्ष के अंदर, एक वर्ष के भीतर भारतीय दूतावास में, अगर विदेश में जन्म लिया है तो वहाँ पर भारतीय दूतावास होगा और नहीं है तो आप भारत आके कर सकते हैं। भारतीय दूतावास में पंजीकरण कराना होगा, पंजीकरण कराना होगा। ये शर्त बढ़ा दी गई। और इसमें एक चीज़ और भी थी कि यदि समय ओवर हो जाता है और आपका मामला जेन्युइन है, असली केस है, कोई बनावटी नहीं है, धोखाधड़ी नहीं है, तो आप केंद्र सरकार से परमिशन लेके एक साल के बाद में भी आपको कुछ अनुमति मिल जाएगी। लेकिन हर बार नहीं, ये अनुमति से होगा। लेट होने पर, लेट होने पर केंद्र सरकार से, केंद्र सरकार की अनुमति से कर सकते हैं। यानी आपके पास चांस रहेगा, कोई बात हो गई, इमरजेंसी है, आप नहीं करवा पाए तो अनुमति लेके कर सकते हैं, कर सकते हैं। यानी अब इसमें क्या होगा, जो जेन्युइन केस होंगे वो जब एक साल के बाद प्रयास करेंगे तो उनके केस को देखा जाएगा क्या मामला है, अगर सच्चाई है उसमें तो बाद में भी अनुमति दे दी जाएगी। हमारा अगर नागरिक है, हमारे देश का वो अगर बच्चा है तो हम उसको बिल्कुल स्वीकार करेंगे। तो 2004 से ये प्रावधान आ गया। फिर मैं उस बात को दोहरा दूं कि जो प्रावधान जिस डेट से आ रहा है वो उसके आगे लागू होगा, पीछे नहीं लागू होगा। पीछे जिसको मिल गया मिल गया। तो ये यहाँ पर कर दिया गया। अब इसमें एक चीज़ और आई, जब ये देश विदेश वाला मिक्सअप होता है कि लड़का भारतीय है लड़की विदेशी है, या लड़की भारतीय है लड़का विदेशी है, तो ऐसे में तो बच्चा जो होता है वो दो दो देशों की नागरिकता पा जाता है। आप कल्पना करिए कि चलिए भारत और पाकिस्तान का उदाहरण लेते हैं, तो पाकिस्तान में भी तो नागरिकता देने के प्रावधान होंगे कुछ ना कुछ। तो अगर भारत का लड़का या लड़की और पाकिस्तान का लड़का या लड़की आपस में शादी कर लेते हैं तो उनकी संतान जब होगी तो भारत के नियमों के अनुसार भारत की नागरिकता भी उसको मिलने का चांस है और पाकिस्तान के नियमों के अनुसार उस लड़के को, चूँकि एक कैंडिडेट पाकिस्तान का भी है ना माता या पिता उसका, तो वहाँ भी नागरिकता के चांस है। तो ऐसे में क्या होता है कि बच्चे को दो दो देशों की नागरिकता मिलने का अधिकार प्राप्त हो जाता है, हक प्राप्त हो जाता है और जब तक वो नाबालिग रहता है तब तक वो दोनों देशों की नागरिक नागरिक माना जाता है। तो अब भारत में कहा गया, इसमें बढ़ाया गया है कि जब 18 साल का वो बच्चा हो जाएगा तो फिर उसको एक जगह की नागरिकता छोड़नी पड़ेगी। अगर वो दूसरे देश की नागरिकता का त्याग नहीं करता है तो फिर भारतीय नागरिक नहीं रह जाएगा। अगर वो भारतीय नागरिक नहीं रहना चाहता है तो फिर कोई बात नहीं। तो इसमें एक नोट करके आप लिख लें, नोट इस चीज़ को आप जानें, क्योंकि नागरिकता से जो क्वेश्चन आते हैं वो थोड़ा इसी तरीके से घुमा फिरा करके आते हैं सिचुएशन बना के, तो सारी सिचुएशंस आपको मालूम होनी चाहिए कि नोट यहाँ पर यह लिखेंगे कि यदि कोई शिशु, कोई नाबालिग शिशु, क्योंकि नाब इस कंडीशन में दो देश की नागरिकता मिल जाएगी, हमने आपको समझा दिया। यदि कोई नाबालिग शिशु दो देशों की, दो देशों की नागरिकता पाने का अधिकार रखता है, अधिकार रखता है, तो दोनों ही उसको मिल जाएगी। अब इसमें क्या कहा गया, उसके बालिग होने पर, उसके बालिग होने पर, अब बालिग होने की उम्र भारत में 18 वर्ष है, अब दूसरे देश में जो भी हो वहाँ का नियम जाने वो, उसके बालिग होने पर यदि उसे भारतीय नागरिकता चाहिए, अब उसकी मर्जी पर है, भारतीय नागरिकता चाहिए तो दूसरी त्याग करनी पड़ेगी, दूसरी वाली, तो दूसरी त्याग करनी पड़ेगी, उसका सर्टिफिकेट आपको देना पड़ेगा कि हमने उसको त्याग दिया है। अब एक और महत्वपूर्ण चीज़ इस वाली विधि में, क्योंकि इसमें एक विदेशी है और विदेश में बच्चा जन्म लिया है, तो फिर इसमें एक शपथ पत्र भी देना पड़ेगा कि वो जो है बच्चा जो है वो दूसरे देश का पासपोर्ट धारण नहीं करता है, तो इसमें एक शपथ पत्र भी देना पड़ेगा। एक शपथ इसमें लिख लीजिए, एक शपथ भी दी जाती है इसमें कि बच्चा दूसरे देश, दूसरे देश का पासपोर्ट धारण नहीं करेगा, तभी नागरिकता मिलेगी उसको। क्योंकि ऐसे में लोग बहुत फ़ायदा उठाने लगे, दो दो देश की नागरिकता का एंजॉय करने लगे थे, इसीलिए धीरे धीरे प्रावधान सुधार किए गए। तो ये दूसरा तरीका हो गया वंश या रक्त संबंध बाय डिसेंट। तो इसमें देखिए 1955 में कुछ और था, बानवे से कुछ और हो गया, फिर 2004 से नियम कठोर किए गए हैं। अब यहाँ पे तीसरे तरीके पर बात करते हैं कि ये तो भारत की धरती पर जन्म लेने वाला और विदेश में भारतीयों के बच्चों को, दोनों तरीके हो गए आपके। अब इसमें कहा गया कि रजिस्ट्रेशन की विधि के द्वारा कैसे प्राप्त करेंगे, यानी ये तो दो तरीके हो गए जो आपके, एक तो भारत की धरती पर जन्म लेने वाले बच्चों के लिए हो गए, एक विदेश की धरती पर जन्म लेने वाले बच्चों के हो गए, और दोनों में माता-पिता जो हैं वो भारतीयों में भारतीय थे, कोई ना कोई भारतीय जरूर था। अब इसमें कहा गया कि कुछ लोग तो ऐसे हो सकते हैं जिनके माता-पिता भारतीय मूल के रहे हों, यानी उनके दादा परदादा यानी उनके पूर्वज भारतीय रहे हों, लेकिन अब वो भारतीय नहीं हैं, वो विदेश में रहते हैं। अब भी तो बहुत से लोग रहते होंगे जो इनके माता-पिता दादा दादी जो है कभी रहते थे भारत में, वहाँ के निवासी थे भारत के, लेकिन अब वो विदेशों में रहते हैं और उनके बच्चे अगर भारतीय नागरिकता प्राप्त करना चाहते हों, उनके लिए ही है, सबके लिए नहीं, सब विदेशियों के लिए अभी नहीं इसमें है, इसमें सिर्फ उन विदेशियों के लिए जो भारतीय मूल के हों, लेकिन हैं वो विदेशी, आज वो नागरिक नहीं हैं, तो उनके बच्चे अगर हमारे देश की नागरिकता लेना चाहें तो क्या तरीका होगा। तो उसके लिए तीसरा तरीका निकाला गया, पंजीकरण। पंजीकरण यानी इसको आप कह सकते हो बाय रजिस्ट्रेशन। ये किसके लिए था? ये था विदेशियों के भारतीय मूल के, भारतीय मूल के विदेशी, भारतीय मूल के विदेशी, जिनको आप कह सकते हो, देखिए भारतीय मूल के विदेशी, भारतीय मूल के विदेशी कौन लोग होते हैं, इनको कहते हैं पीआईओ, यानी person of, person of Indian ओरिजिन, जिनकी उत्पत्ति भारत में हुई हो, जिनके पूर्वजों की उत्पत्ति भारत में हुई हो, उसको भारतीय मूल का विदेशी कहा जाता है। विदेशी शब्द इसलिए कह दिया क्योंकि अगर वो भारत का नागरिक होता ही पहले से ही तो फिर पूर्व वाले क्लास में चला जाता ना। यहाँ पे वो किसी भी प्रकार से भारत से संबंधित नहीं है, सिर्फ एक प्रकार से भारत से संबंधित है कि उस वो भारत की उत्पत्ति का है। जैसे कि आपको पता है कि अंग्रेज़ों के समय में बहुत से लोग अफ्रीका ले जाए गए, बहुत से जगहों पर ले जाए गए काम करने के सिलसिले में, जैसे आप एक गिरमिटिया के विषय में पढ़े होंगे। तो इस तरह से बहुत से लोग विदेशों में गए, फिर वहीं पे रच बस गए, वहीं पे बिजनेस फैला लिया, वहीं पे वो रहने लगे, उनका भारत से नाता ख़त्म हो गया। हाँ, उनके पूर्वज कभी भारतीय ज़रूर रहे थे, लेकिन अब वो भारत के नागरिक नहीं हैं किसी भी प्रकार से। हो सकता है कभी वो भारत आते भी नहीं हों, लेकिन उनके लिए भारत के दरवाजे खोले गए कि अगर पर्सन्स ऑफ इंडियन ओरिजिन का कोई व्यक्ति है, उसकी संतान है, तो फिर वह भारत की नागरिकता अगर लेना चाहे तो कैसे प्राप्त कर सकता है। तो भारतीय मूल के विदेशी कैसे नागरिकता प्राप्त करेंगे, कैसे भारतीय नागरिकता प्राप्त कर सकते हैं, इसमें यह बताया गया है करेंगे। तो पीआईओ को आप समझ गए, यानी कि आप इसमें और थोड़ा डिफाइन कर दूं, जिनके पूर्वज चार पीढ़ी तक, चार पीढ़ी तक का भी गिन लिया जाएगा, यानी दादा परदादा ऊपर और कोई अपर दादा, चार पीढ़ी तक का कोई भी अगर साक्ष्य है उनके पास में कि हाँ वो थे भारतीय, जिनके पूर्वज भारतीय रहे हों, उनको कहा जाता है PIO, person of Indian origin. और अब वो अगर भारत की नागरिकता चाहते हो, देखो भारतीय होना अलग बात है और भारतीय नागरिक होना अलग बात है। बहुत से भारतीय अमेरिका में रहते हैं, लेकिन कोई ज़रूरी नहीं है कि वो भारतीय नागरिक हों। तो यदि वो भारतीय नागरिक बनना चाहते हैं तो उनको पंजीकरण की विधि से आना होगा। तो इसके लिए क्या कहा गया कि उन्हें सात वर्ष भारत में रहना होगा, यानी कि सात वर्ष तक वो भारत में कम से कम रह रहे हों, फिर वो आवेदन करेंगे।
आवेदन करेंगे और उसके बाद में स्वीकृत मिलने पर स्वीकृत होगी और नागरिकता मिल जाएगी उनको। ये तरीका उनके लिए होगा। तो इसमें से क्वेश्चन बन सकते हैं कि किसी भारतीय मूल के विदेशी को भारत में नागरिकता प्राप्त करने के लिए कम से कम कितने दिन भारत में रहना अनिवार्य है। तो आवेदन करने से पहले की बात है ये, यहाँ पे आप लिख लें कि आवेदन से पूर्व, आवेदन से पूर्व, क्योंकि नागरिकता प्राप्त करने के बाद में तो वो कह ही सकता है कि मैं रहूँगा ही, तो आवेदन से पूर्व उन्हें सात वर्ष भारत में रहना होगा, उसके बाद वो आवेदन करेंगे और फिर स्वीकृत मिलेगी और फिर वो नागरिकता प्राप्त कर लेंगे। और इस तरह से जब भी कोई रजिस्ट्रेशन वगैरह से नागरिकता मिलती है तो इसमें शपथ पत्र भी लिया जाता है, भारत के संविधान के लिए निष्ठा और संविधान के पालन की शपथ वगैरह सब दिलाई जाती है, तो वो नॉर्मल चीज़ें हैं आपके लिए, ये आपको जानना है। अब इसी में एक और कैटेगरी आ गई, यदि एक तो हो गया कि अगर ऐसे कोई रहता है भारत में तो ठीक है, मिल गई। अब कभी-कभी विदेशियों से कोई शादी हो जाती है और स्पाउस को यानी पति या पत्नी आता है विदेश से, जैसे कोई भारतीय पुरुष है और वो विदेशी महिला से शादी कर ले, तो उस विदेशी महिला को अगर वो भारतीय नागरिक बनवाना चाहता है और वो महिला राजी है तो वह कैसे बनेगी? तो उसको उसमें भी सात वर्ष के रहने का प्रावधान उसमें भी है, यानी कि वो भी सात वर्ष तक पहले अपने स्पाउस के साथ में, यानी पति है या पत्नी है जो भी है, भारत में सात वर्ष तक निवास करे, उसके बाद में यही प्रक्रिया होगी, आवेदन करे, स्वीकृत हो तो नागरिकता मिलेगी। तो एक चीज़ ये हो गई, इसमें कई हैं, एक चीज़ ये हो गई। दूसरी चीज़, भारतीय नागरिक से यानी कि विवाह करने वाला व्यक्ति, देखिए भारतीय नागरिक से, कोई भारतीय नागरिक हो, स्त्री हो या पुरुष, भारतीय नागरिक से विवाह करने वाला व्यक्ति, स्त्री हो या पुरुष हो, कैसे नागरिकता प्राप्त करेगा, कैसे नागरिक बन सकता है, ये बताया गया। वो कैसे बनेगा उसके लिए भी यही है प्रावधान, यही प्रावधान है आवेदन। आवेदन से पूर्व सात वर्ष निवास करे वो, उसके बाद आवेदन करे और फिर उसके बाद में उसको जब स्वीकृति मिलेगी, आवेदन उसका चेक होगा, फिर वो नागरिक बन जाएगा।
ये तरीका होगा उसके लिए। जैसे बहुत से लोगों को आप जानते होंगे कि किस प्रकार से विदेशी महिलाएं भारत में विवाह करके आई और उसके बाद में वो यहाँ रहीं और फिर जो है उनको भारतीय नागरिकता प्राप्त हुई। और देखिए ये जो सात वर्ष रहने वाला ये होता है, इसमें ये भी होता है कि जब आवेदन करें तो उसके जस्ट पहले बारह महीने से वो भारत में ही रह रहे हों, ऐसा ना हो कि वो अचानक से आ गए। तो इसमें एक ये भी होती है, आवेदन से पूर्व सात वर्ष का निवास होना चाहिए और आवेदन से आवेदन से तुरंत पहले बारह माह निवास, ये भी होना ही चाहिए। यानी आवेदन से पहले एक साल से तो आप यहाँ रह ही रहे हों और उसके पहले का सात वर्ष टुकड़ों में भी हो सकता है, हो सकता है कभी-कभी आप बाहर गए हों, दो चार महीने के लिए फिर आए हों, तो इस तरह से तो कंटिन्यू आप बारह महीने से भारत में रह रहे हों और टोटल आपकी लिविंग सात वर्ष होनी चाहिए। उसके बाद जो है आवेदन स्वीकृति और नागरिकता आपको मिल जाएगी। और इस तरह से ये कहा गया कि यदि इस तरह से कोई भी नागरिकता प्राप्त करते हैं, यानी कि जो पंजीकरण से प्राप्त जो भारतीय नागरिक बन जाएंगे, फिर उनके बच्चे कैसे नागरिक बनेंगे? क्या उनके बच्चों को फिर से नागरिकता के लिए आवेदन करना होगा? नहीं, अब तो वो आ, उनके जो अब ऊपर वाले सिस्टम में आ जाएंगे जो बाई बर्थ बताया हमने, क्योंकि अब वो तो भारतीय नागरिक बन गए ना, तो इनके बच्चे अगर होंगे आगे तो फिर वो पहले नंबर पे हमने बता दिया बाई बर्थ या सेकंड वाले में बाई वंश, जो भी में फिट बैठ जाएंगे उसमें आ जाएंगे। यदि इस स्थिति में इस स्थिति में कोई लोग नागरिक बनने आते हैं और उनके साथ में नाबालिग बच्चे भी हैं उनके पहले से ही, बाद में अगर बच्चे यहाँ नागरिक बनने के बाद में पैदा होंगे तब तो वो हमारे नागरिकों के बच्चे हो गए तो तो बन ही जाएंगे। लेकिन अगर नागरिक बनने से पहले ही उनके दो बच्चे हैं और नाबालिग हैं तो उनका क्या होगा? नाबालिग बच्चे तो आवेदन भी नहीं कर सकते। तो इसी में बढ़ा दिया गया कि यदि इस माध्यम से, पंजीकरण के माध्यम से किसी व्यक्ति को नागरिकता दी जाएगी तो उसके नाबालिग बच्चे को भी नागरिकता दे दी जाएगी। हालांकि जब वो बालिग होगा तो फिर वो तय करेगा कि उसको नागरिक रहना है कि नहीं रहना, फिर वो छोड़ भी सकता है या फिर वो रख भी सकता है। तो इसमें एक और चीज़ बढ़ा लीजिए, दो हो गया, तीन नंबर में यहाँ पे लिख रहा हूँ, तीन यहाँ पे लिखिए कि पंजीकरण से पंजीकरण से बने नागरिकों के नागरिकों के नाबालिग बच्चे नाबालिग बच्चे भी नागरिक होंगे।
क्योंकि मान लिया उसके दो बच्चे पहले से हैं तो फिर वो भी नागरिक साथ में ही बन जाएंगे। और फिर हम पहले ही बता चुके हैं कि वो 18 वर्ष का होगा तब वो खुद से डिसाइड कर लेगा। और इसके बाद जो आगे बच्चे होंगे तो वो तो या तो भारत की धरती पे जन्म लेंगे, तो पहला सेक्शन हमने बताया कि बाय बर्थ बन जाएंगे, और यदि वो कहीं विदेश में जाके जन्म लेते हैं तो दूसरा वाला भी सेक्शन बता दिया कि विदेश की धरती पे जन्म लिया लेकिन माता पिता भारतीय नागरिक बन चुके थे, इस उस वंश वाले विधि से बाय डिसेंट उससे बन जाएंगे। और भी इसमें कुछ है, एक दो लोगों के और प्रावधान है, लेकिन ये तीन चीज़ें मुख्य रूप से आप याद रखेंगे। पंजीकरण से और भी लोगों को नागरिकता देने का प्रावधान किया गया है। अब इसके बाद में जो महत्वपूर्ण है, सबसे महत्वपूर्ण है, जिस पे बहुत ज़्यादा बवाल मचा है, वो है देशीयकरण, नेचुरलाइजेशन से नागरिकता देना। वो एक सबसे ज़्यादा चर्चित जो है मामला है, उसको देखें, क्योंकि जो सी ए ए 2019 में जो मामला आ रहा है वो उसी कैटेगरी में आता है, उसी कैटेगरी में संशोधन किया गया और वही सबसे ज़्यादा चर्चित मामला इस समय है, इसलिए उसे कायदे से आपको समझना है, उसके सारे प्रावधान आपको बहुत अच्छे से आने चाहिए, क्योंकि हम आगे जब सी ए ए 2019 करेंगे तो फिर इस चीज़ को दिमाग में आपके बिल्कुल फिट होना चाहिए।